So hello everyone, welcome back to another new video. आज के इस वीडियो पे मैं आप लोगों को Pi network का लेटेस्ट ऑफिशियल अपडेट के बारे में बताने वाला हूं, जो कि डैशबोर्ड पे आ चुका है। अभी अगर आप लोग Pi network के एप्लीकेशन ओपन करोगे तो कुछ इस तरीके से अपडेट आपको शो होगा। तो बेसिकली आज के अपडेट पे जो है माइनिंग पेज का Overview के बारे में बताया गया है, जो मैं आप लोगों को डिटेल में एक्सप्लेन करने वाला हूं। और साथ ही साथ वीडियो के एंड तक मैं आप लोगों को बताऊंगा कि किस तरीके से आप अपने pi के Mining speed को इंक्रीज कर सकते हो। तो वीडियो ओवरऑल बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव होने वाला है, बिना स्किप करे एंड तक जरूर देखिए। तो चलिए आज के इस इंपॉर्टेंट वीडियो को करते हैं स्टार्ट। ऑलराइट, तो गाइस सबसे पहले Mining page overview के बारे में बात कर लेते हैं। तो जैसे आप माइनिंग बटन पे क्लिक करते हो तो आपका माइनिंग पेज ओपन होकर आ जाता है। इस पेज में सबसे ऊपर आपको माइनिंग सेशन का टाइम दिख जाता है कि कितने टाइम बाद आपका जो है माइनिंग सेशन बंद होने वाला है। फिर से आपको माइनिंग बटन पे क्लिक करके माइनिंग कंटिन्यू करना पड़ेगा। उसके बाद आपको आपके टोटल माइनिंग रेट दिख जाएंगे कि पर आवर आपका कितना पाई माइन होता है। टोटल माइनिंग रेट जो है बेसिकली बेस रेट, बूस्टर्स और रिवार्ड, ये तीनों मिला करके मिलते हैं। बेस रेट सबका सेम होता है, ये मंथली सप्लाई लिमिट के अकॉर्डिंग एडजस्ट किए जाते हैं। और बूस्टर जो है पायोनियर, सिक्योरिटी सर्कल और lockup रिवार्ड, ये तीनों मिला करके मिलते हैं। सिक्योरिटी सर्कल के बारे में आपको पता ही होगा, अगर नहीं पता तो मैं आगे चल के इसी वीडियो पे डिस्कस भी करूंगा। और उसके बाद lockup रिवार्ड है, ठीक है, ये सभी को करना पड़ता है, मैंडेटरी स्टेप है। अगर आपको अपने pi coin को जो है वॉलेट पे ट्रांसफर करना पड़ेगा तो आपको lockup Commit करना पड़ता है। और उम्मीद करता हूँ कि मैक्सिमम लोग जो है lockup Commit कर दिए। बहुत सारे लोग गलती से जो है बाय डिफॉल्ट तीन साल के लिए अपने पाई को लॉक कर दिए, तो वो लोग जो है बेसिकली तीन साल तक अपने पाई को यूज नहीं कर पाएंगे। लेकिन एक बेनिफिट यहाँ पे मिलता है, बेसिकली lockup रिवार्ड भी उनको यहाँ पे दिए जाते हैं। जितना टाइम lockup ड्यूरेशन उनका कंप्लीट नहीं होगा तब तक उनको जो है lockup रिवार्ड यहाँ पे दिए जाते हैं। और कितना रिवार्ड मिलता है ये जैसे आप इंक्रीज पे क्लिक करोगे तो वहाँ पे आपको दिख जाएगा नीचे में कि कितना परसेंट आपको जो है बूस्ट मिला हुआ है। स्क्रीन पे आप लोग देख सकते हो मेरा lockup रिवार्ड यहाँ पे जीरो दिख रहा है, क्योंकि जो भी टाइम के लिए मैंने लॉक किया था वो टाइम पीरियड जो है खत्म हो चुका है। यानी कि जो भी पाई हमने लॉक किया था वो अनलॉक भी हो चुका है और मैंने उसको अवेलेबल बैलेंस पे ट्रांसफर भी कर लिया है। स्क्रीन पे आपको स्क्रीनशॉट दिख रहा है। एंड गाइस शायद आप में से ऐसे भी कुछ लोग हैं जो lockup Commit नहीं किए, तो अभी तक अगर आपने नहीं किया है तो उसका वीडियो का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन पे मिल जाएगा। वो वीडियो देख के आप आसानी से lockup कॉन्फ़िगरेशन जो है कंप्लीट कर सकते हो। आपको कितने टाइम के लिए कितना परसेंट पाई लॉक करना चाहिए डिटेल्स में मैंने वहाँ पे एक्सप्लेन किया, तो वो वीडियो देख लेना। उसके बाद रिवार्ड में आप देख सकते हो कि क्या क्या चीज़ों में जो है रिवार्ड दिया जाता है। तो पायोनियर का सबसे पहले, उसके बाद रेफरल टीम का रिवार्ड आपको मिलता है, ठीक है। तो जितना भी रेफरल टीम आपका है पर पर्सन से आपको 0.25 Mining speed बूस्ट मिलता है। उसके बाद दो बोनस आपको और दिए जाते हैं। सबसे पहला यूटिलिटी यूजेस, तो बेसिकली पाई ब्राउजर ओपन करके आप जो है टेस्टनेट इकोसिस्टम पे क्लिक करके उसके बाद जो भी एप्लीकेशन वगैरह वहाँ पे आपको दिखेंगे उसको आप एक्सप्लोर कर सकते हो। तो यहाँ से आपको बोनस मिल जाता है। एंड दूसरा, अगर आप अपने लैपटॉप या कंप्यूटर में नोड रन करते हो तो उसके लिए भी आपको यहाँ पे बोनस दिए जाते हैं। तो गाइस ये था माइनिंग पेज का Overview जो मैंने आप लोगों को डिटेल में एक्सप्लेन कर दिया है। अभी बात करते हैं कि किस तरीके से आप अपने Mining speed को बूस्ट कर सकते हो, तो बिल्कुल ध्यान से और अच्छे तरीके से समझ लेना। ऑल्दो इसके रिगार्डिंग मैंने एक कंप्लीट वीडियो बना रखा है कि किस तरीके से Mining speed को बूस्ट किया जाता है और प्रैक्टिकली मैंने वहाँ पे सभी चीज़ें आप लोगों को दिखाया है। तो ये वीडियो देखने के बाद जरूर से वो वीडियो भी चेक कर लेना। अभी मैं आप लोगों को शॉर्ट में एक्सप्लेन कर देता हूँ। तो देखिए बेसिकली तीन चार तरीका है जिससे आप अपना Mining speed को बूस्ट कर सकते हो।
सबसे पहले आपको सिक्योरिटी सर्कल पे यहाँ पे लोगों को ऐड करना पड़ेगा, ठीक है। आप जो है सिक्योरिटी सर्कल पे पाँच लोगों को ऐड कर सकते हो, इससे आपका माइनिंग रेट में बूस्ट देखने को मिलेगा। और इसके लिए रेफरल टीम क्रिएट करना जरूरी नहीं है, आप अपने कॉन्टैक्ट लिस्ट में भी लोगों को यहाँ पे ऐड कर सकते हो, लेकिन मेक श्योर जो लोगों को आप ऐड करोगे वो यहाँ पे रियल माइनर होना चाहिए, वो आगे चल के KYC करना चाहिए, क्योंकि वो KYC करेंगे तभी उनसे जो भी आपको Mining speed मिला हुआ है वो आपका ट्रांसफरेबल होगा, यानी कि उस pi को आप वॉलेट पे ट्रांसफ़र कर पाओगे। और अगर आपका सिक्योरिटी सर्कल का कोई भी अगर KYC नहीं करता है तो उनसे जो भी आपको pi मिला हुआ है वो अनवेरीफाइड शो होगा, उसको आप जो है ट्रांसफ़र नहीं कर पाओगे। तो माइनिंग रेट इंक्रीज करने का ये था सबसे पहला तरीका। दूसरा तरीका है रेफरल टीम क्रिएट करना। जितना ज़्यादा रेफरल टीम आप क्रिएट करोगे उतना ज़्यादा आपको Mining speed मिलेगा, क्योंकि जैसे कि वीडियो पे मैंने आप लोगों को बताया कि पर पर्सन से जो है आपको 0.25 pi मिलते हैं और ये आपको डेली बेसिस पे मिलता है। कंडीशन ये है कि उनको भी जो है माइनिंग करते रहना पड़ेगा। तो जितना हो सके लोगों को रेफर करिए, क्योंकि अभी भी टाइम है आपके पास फ्री में माइनिंग करने का। इसके बाद जब ओपन मेननेट लॉन्च हो जाएगा तब आप फ्री में pi को माइन नहीं कर पाओगे। माइनिंग रेट इंक्रीज करने का तीसरा तरीका है lockup Commit करना। तो अभी तक अगर आपने lockup Commit नहीं किया है तो डेफिनेटली कर लेना। नीचे वीडियो का लिंक मिल जाएगा कि किस तरीके से आपको करना है, तो वो वीडियो देख करके lockup Commit कर लेना। तो यहाँ पे अगर आप ज़्यादा टाइम और ज़्यादा परसेंट सेलेक्ट करते हो अपने pi का, तो एक अच्छा खासा आपको जो है यहाँ पे बूस्ट देखने को मिल जाता है अपने माइनिंग रेट में। इसके अलावा भी माइनिंग रेट इंक्रीज करने के लिए आप pi के यूटिलिटी यूज़ कर सकते हो और नोड रन कर सकते हो, अगर आपको आता है कि किस तरीके से नोड रन किया जाता है। तो ओवरऑल ये कुछ प्रोसेस है जिससे आप अपने Mining speed को बूस्ट कर सकते हो। तो I hope कि ये वीडियो आप लोगों के लिए हेल्पफुल रहा होगा। अगर हेल्पफुल लगता है तो एक लाइक जरूर कर देना, चैनल पे नहीं हो तो सब्सक्राइब जरूर कर देना। ऑल्सो Pi network के बारे में और भी जानकारी अगर आपको चाहिए तो इसी चैनल के प्लेलिस्ट सेक्शन पे जाके Pi network के प्लेलिस्ट को आप लोग चेक कर सकते हो। ऑल्सो स्क्रीन पर भी आपको Pi network का प्लेलिस्ट शो हो रहा है। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं आप लोगों से बहुत जल्द नेक्स्ट और एक इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ।